400 पार का नारा ही वो इसलिए दे रहे थे कि लोगों को ये समझ आ जाए कि 400 400 400 के नाम पर लोग कितना। गुजरात के चुनाव को देखिए, सत्रह में किस तरह से निन्यानवे पर कांग्रेस को अटकाया गया और हवाई जहाज़ पानी पर उतरने वाला हवाई जहाज़ दोबारा दिखाई नहीं दिया। बिल्कुल बनेगी, बिल्कुल बनेगी। कई सीटें ऐसी है जो पाँच हज़ार से कम वोट की लीडिंग है बीजेपी की, कई सीटें ऐसी है जो एक हज़ार के करीब लीडिंग है, वो सब कभी भी करवट ले सकता है और हम लोग सत्ता के करीब हो सकते हैं। और आज भी हम उन पर संदेह उतना ही कर रहे हैं, जनता के कोप का शिकार वो भले ही हुए हों, लेकिन संदेह उनका कम नहीं हुआ। ये वो लोग तो नीतीश कुमार को ही दरकिनार करने में लगे हुए थे और पूरी तरह से ये था कि इस चुनाव के तुरंत बाद नीतीश कुमार को दरकिनार किया जाएगा। ये सब कुछ आपको देखने को मिलेगा आगे।
नमस्कार, NBC 24 देख रहे हैं आप, आपके साथ मैं हूं अनिल कुमार। लोकसभा चुनाव के नतीजे लगातार दिख रहे हैं और ऐसे में देखा जाए तो बिहार की सीटें की हम बात करें और देश की भी बात करें कि लोकसभा चुनाव में एनडीए एक बार फिर से बहुमत का आंकड़ा जो है पार कर रही है और इंडिया गठबंधन भी कहीं ना कहीं अपनी सीट में बढ़त दिख रही है। हमारे साथ खास बातचीत करने के लिए यहाँ मौजूद हैं praveenkushwaha जी, हम उनसे बात करेंगे और जानेंगे कि ये कहाँ पर कमी रह गई कि इस इस बार इंडिया गठबंधन की सरकार बनते बनते जो है रह गई। अभी भी हालांकि गिनती जारी है, क्या कुछ कहेंगे हम इनसे, चलिए हम बात करते हैं। बताइए कि जिस तरह से लोकसभा का चुनाव हुआ और आप लोग लगातार बात कर रहे थे कि इस बार इंडिया गठबंधन जीतेगी और एनडीए 400 पार और इंडिया गठबंधन 300 पार की बात हो रही थी, कहाँ कमियां रह गई, किस तरह की बातें निकल के आ रही है?
चार सौ पार वाले कहाँ आ गए ये देखिए, और जो उन्होंने हमारे लिए सीट छोड़ा था वो कहाँ चले गए ये देखिए। तो जीत तो हम रहे ही हैं, उसमें कोई संदेह नहीं है, सरकार भी हमारी ही बन रही है और आज भी हम उन पर संदेह उतना ही कर रहे हैं। जनता के कोप का शिकार वो भले ही हुए हों, लेकिन संदेह उनका कम नहीं हुआ। चोर के आगे ताला क्या और बेईमान के आगे केवाला क्या, ये हर समय हम लोग करेंगे क्योंकि ये हमारा हक है और हम जानते हैं कि उनकी फितरत ऐसी रही है। गुजरात के चुनाव को देखिए, सत्रह में किस तरह से निन्यानवे पर कांग्रेस को अटकाया गया और हवाई जहाज़ पानी पर उतरने वाला हवाई जहाज़ दोबारा दिखाई नहीं दिया। इस तरह की इनकी हरकतें लगातार रही है। इनके पृष्ठभूमि को देखेंगे तो आप समझेंगे कि किस तरह के लोग हैं ये, किस तरह से सत्ता को पाने के लिए इतने आतुर होते हैं कि कुछ भी करने को तैयार हो जाते हैं। चार सौ का डर दिखाकर भी सत्ता के करीब पहुंच रहे हैं, तो इसमें भी कोई बात हो, कोई भारी बात नहीं है। इसके पीछे भी कोई रहस्य हो सकता है।
पटना साहिब की सीट की हम जब बात करें तो पटना साहिब सीट भी जो है पर लगातार अंशुल अभिजीत जो है उन पर टक्कर दिए भाजपा को, लेकिन रविशंकर प्रसाद कहीं ना कहीं वो आगे निकल निकलते नजर आ रहे हैं।
देखिए, पटना साहिब सीट समीकरण के ख्याल से हम लोग के अनुकूल नहीं था, फिर भी हम लोग वहाँ जितनी मुस्तैदी से लड़े हैं वो काबिल तारीफ़ है। हर व्यक्ति वहाँ अच्छे से लड़ा है, उनको साथ दिया है और हर लड़ने वाला उनके साथ रहने वाला धन्यवाद का पात्र है जो इतने वोट के साथ वो अभी संघर्ष कर रहे हैं। और ये संघर्ष हो सकता है किसी भी समय जीत में तब्दील हो जाए।
अभी तो लगातार काउंटिंग जारी है, ऐसे में क्या कर सकते हैं, एनडीए की सरकार की जो है बन पाएगी या फिर इंडिया गठबंधन कुछ जो है?
बिल्कुल बनेगी, बिल्कुल बनेगी। कई सीटें ऐसी है जो 5000 से कम वोट की लीडिंग है बीजेपी की, कई सीटें ऐसी है जो 1000 के करीब लीडिंग है, वो सब कभी भी करवट ले सकता है और हम लोग सत्ता के करीब हो सकते हैं।
एक चीज़ देखने को मिल रहा है बिहार में कि बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार का जलवा अभी भी बरकरार है और जदयू की खेमे में सीट लगातार देखने में बढ़ोतरी हो रही है।
देखिए, वह एक वोट बैंक के रहनुमाई करते रहे एक वोट बैंक का, और वो वोट बैंक पूरी तरह से उनके साथ इंटैक्ट है। ये पहले दूसरे चरण के चुनाव में ही समझ में आ गया था और उनका वोट बैंक ही है जिसके वजह से बीजेपी यहाँ इतना आगे है, वरना उनका कोई अस्तित्व यहाँ बिहार के अंदर नहीं है।
लेकिन जो नीतीश कुमार को एक बार फिर से बड़ा ऑफर इंडिया गठबंधन की तरफ से देखा जा रहा है कि मिल रहा है, इस पर क्या कहेंगे?
देखिए, ये जब तोड़ जोड़ की राजनीति होती है, जब गठबंधन की राजनीति होती है, जब लोग इधर से उधर जुड़ते हैं तो सरकार बनाने के लिए सब लोग अपना प्रयास करेंगे।
क्या लगता है नीतीश कुमार फिर से पलटी मार सकते हैं क्या?
नीतीश कुमार सेकुलर विचारधारा से तो हैं ही, कम से कम उनके साथ उनका इस मुद्दे पर तो कोई सहानुभूति नहीं है बीजेपी के साथ उनकी, तो वो किसी भी समय साथ दे सकते हैं, उनका इच्छा हो सकता है ऐसा।
तो नीतीश कुमार जैसे जिस तरह से सम्राट चौधरी मिलने आ रहे हैं लगातार, भाजपा के नेता भी उनसे मिलने आ रहे हैं कि नीतीश कुमार कहीं ना फिर से इधर उधर खसक जाए।
नहीं, वो लोग तो नीतीश कुमार को ही दरकिनार करने में लगे हुए थे और पूरी तरह से ये था कि इस चुनाव के तुरंत बाद नीतीश कुमार को दरकिनार किया जाएगा। ये सब कुछ आपको देखने को मिलेगा आगे। मेरा पूरा यकीन है कि नीतीश कुमार जिस तरह से बेइज्जती उठा के रह रहे थे, वहाँ अभी टिके हुए थे, वो उनकी मजबूरी ही रही होगी, वरना वो इस तरह के लोग नहीं हैं कि वो वहाँ टिकते।
इस बार इंडिया गठबंधन का जो अगर मान ली सरकार आप बनाते हैं तो इसमें प्रधानमंत्री का दावेदार कौन होगा आपका, कौन है बनेगा?
ये सब फैसला हमारे आला नेता करेंगे, सारे नेता बैठेंगे। गठबंधन के पहले भी हम लोग कहते रहे हैं कि गठबंधन के लोग सब बैठेंगे, जो जीत के जाएंगे वो तय करेंगे कि कौन प्रधानमंत्री बनता है। उसमें हम लोग का कंसेप्ट बिल्कुल क्लियर है। आदरणीय राहुल गांधी जी हमारे नेता हैं, हम हर समय चाहते हैं कि राहुल गांधी जी प्रधानमंत्री बने और हमारे पार्टी का एक एक कार्यकर्ता चाहता है कि राहुल गांधी जी प्रधानमंत्री बने। बाकी आगे भविष्य के गर्त में जो होगा अच्छा ही होगा।
एक सवाल है जो अंतिम सवाल है आपसे कि जिस तरह से देश में लहर लहर चली थी मोदी सरकार की, एक बार फिर से नारा जो था चार सौ पार का, और इस बार जो जिस तरह से तीन सौ सीटें पर समेट रही दिखता दिख रहा है, तो ऐसे में देश में जिस तरह से इंडिया गठबंधन की सीटें बढ़ोतरी हुई है, तो बिहार में आखिर कहाँ कमियां रह गई जिस तरह से कि जो सीट नहीं मिल पाया इंडिया गठबंधन को?
देखिए, इसमें एक नहीं दो सवाल है। पहला सवाल तो ये है कि वो 400 का नारा दे रहे थे और हम लोग जीत के करीब पहुंच गए, सत्ता के करीब पहुंच गए। तो 400 का नार, 400 पार का नारा ही वो इसलिए दे रहे थे कि लोगों को ये समझ आ जाए कि 400, 400, 400 के नाम पर लोग कितना घुटन महसूस कर रहे थे कि किस तरह से इसको 400 हो सकता है, जब वोट हम दे नहीं रहे थे 400 कैसे हो सकता है। ये हाहाकार मचा हुआ था अंदरूनी रूप से देश भर में। देश भर की जनता ये भांप चुकी थी कि ये सत्ता पाने के लिए कुछ भी कर सकता है, इसलिए उनको यकीन था कि ये सिर्फ और सिर्फ बेईमानी से हो सकता है। तो 400 का नारा इन्होंने इसीलिए दिया था। मेरा मानना है निजी तौर पे कि वो 400 का नारा देके ये सत्ता के करीब पहुंचने का प्रयास किए और यह भी इनके लिए अनुकूल नहीं है। राहुल गांधी जी ने, आदरणीय राहुल गांधी जी ने कहा था कि डेढ़ सौ सीट से ज़्यादा इनकी नहीं आएगी, वही सच्चाई थी और डेढ़ सौ से ज़्यादा किसी हाल में नहीं आनी चाहिए थी। ये हम लोग को यकीन है और अब भी हमको यकीन है कि कुछ न कुछ इन लोगों ने अपने सीट को बढ़ाने में किया है।
हमारे साथ praveenkushwaha जी थे, जो कांग्रेस के दिग्गज नेता माने जाते हैं। हालांकि चुनाव लड़ा था इन्होंने और पूर्व प्रत्याशी रह चुके हैं। तो ऐसे में praveenkushwaha जी ने अपनी सारी तमाम बातें रखी और उन्होंने बताया कि किस तरह से जो है, अ, इंडिया गठबंधन की सरकार जो है बनाने की कयास जारी है और एन, जो है एनडीए जो सरकार बनाई है, 400 पार के नारे थे उनके, वो कहीं ना कहीं दावे फेल नजर आए हैं। पटना सिटी से NBC 24 के लिए अनिल कुमार की रिपोर्ट।